वो ब्रेक्फस्ट एड होम एक बाई फिर आपको हम खुश्माम दीद कहेंगे ब्रेक्फस्ट एड होम के सेट्स मेरे जिंदगी में जाहिरा है हरकतें ऐसी रही हैं कि मेरी फ्रैक्टर्स और हडियां बहुत ज्यादा टूटीं कि एक दिन मैं बैठा गिन रहा था कि तेरा चौदा दफा मेरी बॉडी के अंदर फ्रैक्टर्स हो चुके हैं तो उसमें दो तीन दफा ऐसा हुआ कि एक बात आई कि जी थोड़ा बहुत इसको कोई ऑपरेशन टाइप चीज़ करेंगे तो मेरा पहला सवाल डॉक्टर से ही होता था ब्यूश करेंगे कि नी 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 ब्यूश नहीं करेंगे बातलब यह हलका सा उंगले के महिंकर नी भ्यूश कर दे इसलिए कि मतलब किये अभ सेर्जिन्स डियरो सेर्जिन्स अंडिरेक करें मैं तो अभी भी कोँगा कि मेरे था सुला देना जादे बित रहे लेकिन जॉक्तिर नायतलाखान हमाई सब्सक्राइद भाजूद है बाक्सान को लीडिंग ये ऐसी बात नहीं है इसका अपना मज़ा है डाक्रण प्रेशन को आठे दस घंटे जरूर जगा के उसको बताना है कि भाई तेरे ब्रेन में हम घुज गए हैं। बात यह है कि मेजरटी आफ जो ब्रेन ट्यूमर सरजर्जरी है वह हम इसी तरह करते हैं। पैसंट सोय होता है और हम ट्यूमर निकाल लेते हैं। लेकिन कुछ ट्यूमर ऐसे हैं मतलब तीन से चार परसंट के जो बहुत एलिक्वेंट मतलब के बहुत ऐसी संटर मैसल बोलने स्पीच संटर के करीब होता है या मोटर पावर जिदर से जनरेट होता है उदर होता है। तो इस ग्रूप पेशन्ट में हमने ये देखा है कि अगर हम पेशन्ट को जगाए तो उसके सेव करने के लिए ये दो बहुत इंपर्टिंट जगा है अगर वो इसको बचा ले तो बहुत अच्छा है तो इसके लिए हमने एक क्राठीर बनाया है। उसका जागना बहुत जरूरी है तो क्या होता है उससे आप लोग कोई बातें कर रहे होते हैं साथ साथ हाँ अगर स्पीच सेंटर के निजदी को तो पिर हम पेशन्ट से करें या कुराण शरीप की तलावत करें या कोई गाना गाएं या मुसलसल बोलते रहें और हम उस द हमेज की हुए या इस तरह अगर मोटर पावर की जगह है तो हम मरी से कहते है के यार हाथ उताओ या टांग उताओ डिपेंड करते है के हाथ एरिया है या टांग एरिया है तो अगर हाथ गर जाए तो मतलब है कि हम अपनी जगह से ट्यूमर की जगह से बाइर निकलने है त तो भी स्टाप एड़ पॉइंट हां अच्छा आई थाउट कि ये ये सिरफ एक कॉजमेटिक प्लेजर के लिए है कि ने जी आप जाग रहे हैं और आपके ब्रेन के सरज्रियू रही है इसका तालुक उसकी फाइनल सहत-मंदी से है बिल्कुल नहीं इसकी बतलब है कि ये सहत का ताकि हम मरीज को बगैर डेमेज के हुए जादे से ज़्यादा ट्यूमर निकाल ले और उसको पूरा चांदे कि वो ट्यूमर की जो असरात है उससे बचे इसके लिए जैसा सर्जिन का ट्रेन होना जरूरी है इस तरह इनिस्टिटिस का भी ट्रेन होना उससे भी ज़्या ज़्यादा जरूरी है तो अगर आपके साथ क्वालिफाइड और मतलब ऐसा इनिस्टिटिस नहों जो इसससे स्पेशलिटी में स्पेशली ट्रेन नहों तो पर यह नहीं हो सकता क्यूंकि यह ज़्यादा कमाल इनिस्टिक टीम का है लेकि अब तो अनिस्टिजिया तो देन में आप क्योंके जाक रहा होता है तो पौरन पिर दुबारा सुला देते हैं तो इनिस्टिटिस का मौजूद होना उसके बगए नहीं हो सकता हाँ वो जगा लेता है पिर आखर में जह हम यह सर्फ देखे जो इंपार्टन एरिया है उसको बचाने के लिए हैं बाद में जह जो जह हमो वो बन कर लेते हैं लेकिन ट्यूमर निकालने के दुरान हम उसको वो जाकता रहता है और हम उसके साथ बाते करते हैं और यह अब जाहरे पाकिसान में हो रहा है पूरी दुनिया में यह एक नई इंटिवेंशन लिए कापी अर्टे से लेकिन चूंके हमारे साथ इनिस्टेटिस नहीं था तो इसलिए हम नहीं कर रहे थे तो अब शुकर है हमरे पास यह इनिस्टेटिस अविलेबल है तो हम हमने करना शूरू किया अच्छा आप क्यूंके आपका तालुक ब्रेन और सारी सर्चरी और सारे से हैं एक जो बहुत कॉमन मसला हमें नजर आता है है खास तोर पे अभी प्रोग्राम के आगाज में बात कर रहा था कि 2005 के जलजले के बाद हमने देखा के के पी और किश्मीर में बहुत से यंग्स्टेज जो हैं पूरी जिंदगी के लिए पैरल है अभी तक कोई नियूरो सिर्जरी में ऐसी टेक्नीक नहीं आई कि जो में कोई हरकत नहों कोई संजेशन नहों उसका चोटा बड़ा फिशाप का कंट्रोल नहों तो फिर तो बहुत मुझकल हो जाते हैं लेकिन मुझे याद है हमने काफी पेशिंट के स्पाइन को स्टेबलाइस किया था और पिर हमने उसको एक्टुली रहविलिटेशन की जो जीम थी वो उसमें इन्वाल हुए थे और उन्होंने हमने ब्रेसिस वगेर बनायते हैं और वो अब भी क्रेशिस के साथ वो देके मुझे रूवराण और कि हो सकता है मतलब वो जो औरिजिनल फंक्शन है 100% वो वापस नहीं आ सकते हैं लेकिर वो मॉबायल हो सकते हैं दिख रहे हैं आपकी बात सुन रहे हैं जिनके घर में उनके बहन भाईयों में से या फैमिली में से खुदा नखास्ता खुदा नखास्ता को ब्रेन ट्यूमर का मरीज मौजूद है लोगों को आप क्या कहेंगे लोग ज़रा तोड़ा सा डरते हैं सर्जरी के लफसे क्या इस वक्त पाकिस्तान में जनरली तो आपके स्पेशलाइस्ट फील्ड है इसके लावर जनरली पाकिस्तान में आपके खाल में ब्रेन की ट्यूमर की सर्जरी फॉरं करवा लेनी चाहिए या इदर उदर कभी हुमर पैथिक कभी हकीम कभी अलोपैथिक ये इलाज को आखरी चांस देना चाहिए तो आज के टीवी पाने का मकसद भी मेरे के सामीन को बता दू कि जो वो समझते हैं कि जिस बंदे को ब्रेंट ट्यूमर हो गया बस वो खतम हो गया ऐसे बिलकुल नहीं है यकीन कर ले कि बिनाइन ट्यूमर होते हैं उसका रिजर्ट तो अगर 100% नही हो होता तो 95% में आप मतलब मरीज को 20-20 साल के लिए 25 साल के लिए बचा लेते हैं अगर आप सर्जी नहीं करेंगे तो जिन्दगी 2-3 महीन होती है और हमने देखा है जो नए फसिलिटीज आई है जो अवे करेंने अट्मी हो गया अब हमने मरीज को डाई भी देना शुरू किया है और पर माइक्रोस्कोप से देखते हैं तो वो डाई जो का पाट है वो ट्यूमर ले लेता है और ब्लू नजर आता है तो यू कें कंप्लीटली रिसेक्ट डेट पार्ट आप दा ब्रेन जो ट्यूमर ने वाल किया हो बगेर पेशिंट को डेमेज किया हुए है तो मतलब है कि मैक्सिमम आपको ट्यूमर निकाल लेते हैं और फिर आज कल देखें रेडियोटरपी आई है नए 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 अकिमोटरपी के जो ड्रग्स है वो अवेलबल है तो यू कें एक्स्टेंड दा लाइफ फ्राम बोर देन टू येर्स अगर आप नकरें तो दो महीन हमें वो बर जाते हैं यानिके सर्जरी जो है वो अब जतनी सफिस्टिकेटड बिल्कुल हो चुकी है ये पूरा अमल जो है कि उसके अंदर रेक्मेंड़ होता है कि सर्जरी करवाके आप अपनी लाइफ पे इस्टेंड कर आसे हैं बिल्कुल अभी तो बहुत जारा ने ने एक्वेमेंट आया है जैसे नीरो निविगेशन हम कहते हैं जो कंप्यूटराज तरीके से आपको पिक्चर बना लेते हैं और उसी बिल्कुल ट्यूमर के उपर पिन पॉइंट आपको होल बना लेते हैं और फिर वो मदद देता है निकालने में भी और इस तरह ये डाया जो आया है ये भी जब ट्यूमर निकालने में मदद देता है जैसे आपने के निरो निविगेशन यानि कि वो पूरा रास्ता बताता है कि ट्यूमर कहा पढ़ा रहा है और तीसरा ये जो मैंने बदा है अवेक रिनाट भी ये सब हेल्प करते हैं कि बगएर पेशिंट के डेमिज की हुए है अब म बहुत शुक्रिया बड़ा दिल्चस्प सा ये ख़वर ती तो हमने सोचा के चौक साब को बलाएं और आपको बताएं के जाकते हुए भी ब्रें टूमर के सरजरी पाकिसान में मुम्किन है और हो रही है और लेकर अब मुझे पता चला को सिरफ शौकिया जागना नहीं है उसे फाइदा ही हो रहा हुता है कि साथ-साथ पता लग रहा हुता है कि आप ब्रें के किसी और काम को डैमिज तरेंगा है थैंक यू सो मच जोग्साब अल दूबैस्ट बहुत बहुत शिक्या